साथियों जैसे के अब जानते उत्तर प्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री जी ने यूपी प्लिस कॉंश्टेवल सिविल प्लिस कॉंश्टेवल के आरक्षी की जो भरती है साथ हजार दोसो चौवालिस पदों पर इसमें सभी वर्गों को जनरल, स्ट, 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 बी, स्ट, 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 वर्गों को तीन वर्ष की उपनी सीमा में छूट प्रदान की है तो अब सभी लोग ये सोच रहे होंगे कि चलो मुख्यमंत्री जी ने ट्वीट कर दिया, समने बता दिया क्या भरती बूड की तर्फ से आया तो भरती बूड की वेबसाइट है, उसमें आप देखेंगे 26-12, पुलिस में आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर सीधी भरती 2023 के अंतरगत, आयू सीमा में छूट के सम्मद में शुद्धी पत्र, आप इसे यदि किलिक करते हैं तो एक शुद्धी पत्र खुलता है, जिसमें जो उपरी सीमा में छूट से सम्मदित इसमें दे रखा है, पूरा सूचना विज्यप्ती, ये शुद्धी पत्र है कौरिंजेंड में, इसमें आप देखेंगे कह रखा है, कि उत्रप्रदेश पुलिस हैव महिलाओं के लिए आरक्षी नागरिक पुलिस के पदप सबी स्रीणियों का मतलब है, आप जनरल है, आप OBC है, आप SCHT है और या EWS है, तो देखें, OBC, SCHT, जो UP के मुलिमासी है, इनके लिए आईू सीमा हो गई है, 18 से 27 तो पहले थी, 18 से 3 साल का 27 और 3 कितनी हो जाती है, 30, ठीक है भी है, EWS के लिए 18 से 25 और जो जनरल है, उनके लिए भी 18 से 25 मेल के लिए, फीमेल के लिए 18 से 22 तो 18 से 25 पहले थी, और 3 साल की छूट और ले ले लेना, 18 से 28, जनरल बाकि SCHT भी सी, 5 साल की छूट पहले थी, 3 और तब उसी में 3 जोड लेना, तो अब ये भरती बोर्टने भी आप कर दिया है तो आप सभी लोग अप कनफर्म होंके मस्त आज फॉर्म बरिये मस्त खुश रहिए और बढ़िया तैयारी कीजे एक चीज मैं आपको और बताना चाहूँगा कि साथी अपनी तैयारी एक्जाम प्रूस से चल रही होगी मैं उम्मीद करूँगा कि आप परिश्रम से आप तैयारी कीजे मैं आपको सलह मान लीजे आदेश मान लीजे जैसा आप चाहें मश्वरा मान लीजे राकि अपनी फ्री क्लास के माध्यम सी में पूरी कोशिस कर रहे हैं रोज आरा आठ बजे हिंदी की क्लास होती है और ये जो 30 दिसम्बर शनिवार का देम ने इस द क्लास को शनिवार रात आठ बजे जरूर देखें बाकि रेगुलर क्लास में भी रहें और परिशर हमको जोइन करें उसकी क्लास एक तारिक से सुरूँगी यह ओफिशल नोटिफिकेसन आ चुका है ठीक है भी या सुद्धी के संबद में थैंक यू जैहिन